हेलो दोस्तों, मैं विक्रांत आपका आपके YouTube channel Vikrant fact में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में बताने वाले हैं कि airforce airforce X group और y group का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। जी हाँ, रिजल्ट और यक्स और y group का कब जारी किया जाएगा, क्योंकि इसमें कई समस्या हो गई है। पेपर आपकी जुलाई में हो चुकी है, हाँ पहले अप्रैल में होना था, फिर जुलाई में पेपर हो चुका है। अब जुलाई से आप जोड़ेंगे तो लगभग पाँच महीने वो, और फिर यहाँ पे जनवरी लग चुका है 2022, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं आया, जबकि रिजल्ट तो आ जाना चाहिए था। मैं इसके बारे में आपको सबको बताऊंगा क्या क्या इसमें समस्या हो रही है, कब तक रिजल्ट आने की आपकी संभावना है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जिन बच्चों का एज निकल जा रहा है, क्या उनके लिए एयरफोर्स की तरफ से कुछ ऐसा जवाब आया है या नहीं आया है। मैं इसके बारे में आपको पूरा क्लियर करूंगा। तो वीडियो शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ देखिए लिखा है सी ए बी जल्द जारी कर सकता है वायुसेना यक्स व y group परीक्षा का रिजल्ट। जी हाँ, अब देखिए यहाँ पे लिखा है जो आपकी भर्ती करवाती है यक्स और y group की, उस बोर्ड का नाम क्या है, C central airman selection board C A S B. C S B की ओर से इंडियन airforce ग्रुप यक्स और वाई परीक्षा 2021 का रिजल्ट जारी किया जा रहा है। एयरफोर्स ग्रुप यक्स और वाई भर्ती 2021 की परीक्षा 12 जुलाई से 18 जुलाई के बीच तक देश भर के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई थी। ये परीक्षा पहले कब होनी थी? अप्रैल में होनी थी, अप्रैल में परीक्षा होनी थी, लेकिन क्या हुआ, आ गया इसमें कोविड। कोविड की वजह से कब हुआ ये, बारह जुलाई से लेकर के अठारह जुलाई के बीच में, छः दिन के बीच में क्या हुआ, आपकी परीक्षा आयोजित की गई 2021 में। अब इसके बाद रिजल्ट आ जाना था अगले महीने, एक ही महीने के अंदर रिजल्ट आ जाना चाहिए था, हर बार आ जाता था। लेकिन अब क्या हुआ, इसमें देखा है कि आयोजित की गई थी ग्रुप एक्स और वाई परीक्षा के नतीजे सी एस बी की तरफ से जारी किए जा सकते हैं, इसलिए अभ्यर्थी समय समय पर इस वेबसाइट को विजिट करते रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। अगर रिजल्ट आएगा मैं आपको सबसे पहले वीडियो आपको इस पर विक्रांत फैक्ट चैनल पे आपको वीडियो उपलब्ध करा दूंगा। जैसे रिजल्ट आएगा मैं आपको तुरंत अपलोड कर दूंगा, लेकिन रिजल्ट कब आने वाला है आप यह देखिए, रिजल्ट जल्द ही आने वाला है। इसलिए अभ्यर्थी समय पर अपना, आपको बता दूं कि ग्रुप एक्स और वाई परीक्षा 2021 में भाग लेने वाले परीक्षार्थी काफ़ी समय से अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। जी हाँ, लगभग सात महीने बीत चुके हैं, छः से सात महीने बीत चुके हैं। अभ्यर्थियों का कहना है इस बार परीक्षा में रिजल्ट में देरी हुई है, हो गई है। अब एयरफोर्स ग्रुप एक्स और वाई परीक्षा 2022 के फॉर्म जनवरी में भी निकलने वाले हैं। अब देखिए जनवरी में, इसी जनवरी में 2022 का आपका नेक्स्ट फार्म आ जाएगा, अगला फार्म आ जाएगा निकलने वाले हैं। ऐसे में लगता है कि 2021 और 22 का रिजल्ट एक साथ जारी किया जाएगा। अब देखिए एक साथ जारी किया जाएगा, लेकिन उम्मीद है कि सी एस बी जल्द ही एयरमैन भर्ती परीक्षा 2021 का रिजल्ट जारी ही कर देगा।
उल्लेखनीय कि airforce में airforce सिलेक्शन के लिए ग्रुप एक्स और वाई की परीक्षा अठारह चौबीस अप्रैल में आयोजित की गई, लेकिन कोरोना की वजह से स्थगित कर दी, फिर जुलाई में आयोजित की गई थी। रिपोर्ट के अनुसार परीक्षा एक्स और ग्रुप वाई की परीक्षा कराई गई थी। ये हालांकि संबंध में अभ्यर्थियों को आधिकारिक सूचना का इंतजार है। देखिए मैं अब आपको इसमें क्या क्या बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनिए। देखिए इसमें कारण क्या क्या है। अभी आप जानते होंगे इसमें डिमांड भी की गया था बच्चों की तरफ से airforce और इसका यक्स और y group का airforce का रिजल्ट जारी किया जाए। तब सरकार ने क्या बताया था, आपको मैं अभी दिखा दूंगा सरकार ने क्या बताया था। उसमें उसने बताया था कि प्रशासनिक कारणों की वजह से ये जारी नहीं हो पा रही है रिजल्ट, प्रशासनिक कारणों की वजह से, मतलब वहाँ पे कुछ समस्या चल रही है, प्रशासनिक समस्या चल रही है, इस वजह से ये रिजल्ट जारी नहीं की पाया। चलिए मैं आपको उसे दिखा भी देता हूँ। की तरफ से भर्ती प्रक्रिया को निरस्त ना कर दिया जाए। अगर ऐसा किया जाता है तो हजारों की संख्या में ऐसे अभ्यर्थी बाहर हो जाएंगे जिनका आखिरी अटेम्प्ट है, क्योंकि इसमें एज का डिमांड है। तो एज की वजह से बच्चों का क्या होगा, उनका जब एज निकल जाएगा, जब उनकी एज निकल जाएगी तो क्या होगा, वो बाहर हो जाएंगे, तो अगला ना प्रोसेस फार्म कर पाएंगे, सबमिट कर पाएंगे उनका, तो इसके बाद न रिजल्ट आ रहा है, वो भी लेट हो रहा है। तो इस वजह से बच्चों को डर है कि कहीं उनकी एज निकल ना जाए। जी हाँ, एज बहुत समस्या है, क्योंकि एज तो रुकेगा नहीं, आप तो रिजल्ट रुक चुके हैं। इससे क्या होगी, बच्चों को बहुत समस्या हो रही है। अगर ऐसा किया जाता है तो हज़ारों की संख्या में ऐसे अभ्यर्थी क्या हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। airforce का सपना उनका टूट जाएगा, देश की सेवा करने का, आर्मी में जाने का। जिनका आखिरी अटेम्प्ट है वही रिजल्ट नहीं जारी होने की वजह से नवंबर में जारी होने वाले नोटिफिकेशन भी खतरा हो रहा है। अगर नवंबर के बाद नोटिफिकेशन आएगा तो अधिकतर अभ्यर्थी ओवर एज हो जाएंगे और वो भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे। हालांकि airforce की तरफ से रिजल्ट में देरी की वजह क्या बताई जा रही है, अभूतपूर्व स्थिति और प्रशासनिक कारणों को बताया जा रहा है। देखिए अब आपको मैं यहाँ पे समझा देता हूँ अभूतपूर्व स्थिति को और प्रशासनिक कारण क्या क्या हो सकता है। देखिए अभूतपूर्व स्थिति को तो हम कह सकते हैं कि कोविड कोरोना है, ओके, अभूतपूर्व स्थिति का हम कोरोना कह सकते हैं। लेकिन प्रशासनिक कारण हमें क्या समझ में आता है, प्रशासनिक कारण क्या हो सकता है बताइए। प्रशासनिक कारण का मतलब यहाँ पे कोई अधिकारी उधिकारी या या कम है, या फिर कोई सीट खाली है, इसी कोई समस्या हो रही है, प्रशासनिक कारण तो यही होगा ना। तो लेकिन अब इसमें अब आयोग ए सी एस बी बताए कि क्या समस्या है इनकी, लेकिन ये क्लियर बता भी नहीं रहे हैं। अब बच्चों का यहाँ पे निकल जा रहा है और नेक्स्ट परीक्षा का डेट भी नेक्स्ट अगले चरण का आने वाला है, क्योंकि एक्स y group का अलग से आने वाला है, तो अलग से फार्म आने वाला है, तो कब किया जाएगा अभी यहाँ पे समस्या है। लेकिन अभूतपूर्व स्थिति, मान लीजिए अभूतपूर्व स्थिति अब आने वाली है, लेकिन आप देखे होंगे जुलाई में जब पेपर हुआ तब से कोविड तो कम है, तब तो जारी कर देना चाहिए था, लेकिन फिर भी नहीं आ पाया। क्या समस्या है ये तो आयोग ही बता सकता है, लेकिन उनको क्लियर करना चाहिए और जल्द ही हम मांग करते हैं कि रिजल्ट जारी किया जाए। और आपका जिनको छूट मिलेगी कि नहीं छूट मिलेगी airforce में जिनका एज निकल जाएगा उनके प्रोसेस में, तो क्या उनको छूट मिलेगी या नहीं छूट मिलेगी। अगर आपको इसको भी वीडियो देखना है तो मैं आपको अलग से बता दूंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी बन जा रही है, इसलिए अगर छूट मिलेगी कि नहीं मिलेगी उनको एज में, मैं आपके लिए अलग से वीडियो में बना दूंगा। अगर आप चाहेंगे तो कमेंट करेंगे तो मैं बता दूंगा, तो डिमांड करेंगे तो मैं बता दूंगा इनको छूट मिलने वाली है कि नहीं मिलने वाली है। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.